पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटी हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखें वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन फॉजी कमांडो अकेले नहीं थे दुश्मन जैनिकों ने गिते पत्थरों की आज लेकर फाजी यूनिट पर थवा बोल दिया कबिन बेस काई स्कॉर्ट थी का भारतिये शेंत्रा घुसपाटियों से सामना हुआ रिपेट स्कॉर्ट थी का दुश्मन उसे सामना हुआ लेटनेंट सिंकी पिट्रूल थी टीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलन से किरे पत्थर और चट्टा और अंधेरा अचा गया छे घंटे बाद जब लेटनेंट सिंकी आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी पिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारती असेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी भाहिचारे और भारत के लिए फौजी जहींगा बहाद। कर सίν दो भाद। झार प्यूद व्यूद थाद ठट प्यूद यूद झार झार ते नहां होता है लुप अंद कर दो, कि लुफ अंद कर दोग्कु님 के अे बिल कम दोगे कि शुफे कि अजने कुर्ण कर दो कि अजने को दोगे लुफ आजने कर दोगे हैं खझा! प्रजशब और हुओ उबए द मिटन दी एडआ कि उदाे? थाए उन्होंने मेरे आदमियों को जहां भी कैद करकर अखाए मैं पता लगा लूँगा अँआ हूँआ हो अजगा अच्छा अश्छा अजटए आयाउ हूँआ अच्छा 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 मैं सुआए अच्ता अच्छास हम साथ लड़ेंगे और हमें साथ अगर मैं मरा तो मैं उन्हें याद रखने के लिए कुछ ना कुछ भी करो दो नोपले जोजा पॉंक जोड़ यह पाबली गुट भाई नोट सच अधिलीज कमांडर आफ रोग अधिलीज आफ रोग अधिलीज आफ रोग पॉंक पॉंक अधिलीज चाहे कैम्प में उनकी पूरी आमी ही क्यों नहो अधिलीज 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 अधिलीज